हेलो फ्रेंट स्वागत है आपको दोस्तो आज किस वीडियो में हम देखेंगे कि अधि आप एक रिज्यूम क्रियेट कर रहे हैं किसी जॉब के लिए तो आपको क्या-क्या चीजें मेंसन करना चाहिए ताकि आपका रिज्यूम सार्ट लिष्ट होने के चांसे काफी हद तक आप देख सकते हैं रिज्यूम दो तरीके से होते हैं प्रोफेशनल रिज्यूम जो कि आपको इस तरह से नजार आते हैं और दूसरे मॉडन रिज्यूम जो कि आपको इस तरह से नजार आते हैं कैसे ये क्रियेट किये जाते हैं कैसे ये रिज्यूम बनते हैं तो इस पर मै कौनसी इंफॉर्मेशंस कंपल सरी होता है कि आपको एक रिजूम में पर्टिकुलर क्या क्या चीज़ें डालने चाहिए जिससे आपको एक रिजूम प्रोफेशनल लगे और फिर मॉडन बनाना चाहते हैं तो मॉडन में कौन कौनसी इंफॉर्मेशंस एड की जाती है नीची जरण अब देख सकते हैं यहां पर रूमर्ज तरह इसको हम थीध क्लिक करेंगे त데ीयां पर बहुत आप दे सकते हैं दोर क्लिक करते हैं और इसको डाउनलोड करके हम इसको प्रिंट लिकाला करें हैं चलिए हम जान लेते हैं कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन कंपल सरी होती है जिसको एड़ करना ही चाहिए और विजूम आपको केवल एक पेंज का बनाना चाहिए जिससे आपके साथ लिष्ट होने के चांसे काफी जादा बढ़ जाते हैं तो चलिए हम आपको दिखा देते ह क्यादि कोशने के जाते हैं कि आप मौडन बनाना चाहते हैं तो मौडन ने कैसे होता है में जिसाप करके क्लिकbart देतल पाकी आपको के चीजीशे करना है चीज भी हम आपको तेँगे तो चलिए हम आपको बता जाते हैं कि information कौन सी चीज़ें डालनी होती है और कैसे डालनी होती है यहाँ पर आप जैसे यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इस पर क्लिक किया तो यहाँ पर आपको यह सारी information डालनी होती है कि resume के अंदर जैसे कि personal detail, education, experience, personal detail में दोस्तों आपको तो उस experience को डालना होता है यहाँ पर मैंने बताया है resume बनाते time सब कुछ मैंने खोल-खोल के बताया है कैसे डालना है इंडी स्कीन पर वीडियो मिल जाएगा देख लेजेगा बाकि मैं आपको यह बता रहा हूँ आज की वीडियो में कि आपको डालना क्या क्या होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं इस skills आपको डालना होती है objective आपका career objective डालना होता है reference डालना होता है यहाँ पर जो भी आप कवर लेटर में लखना चाहते है add more section पर click करके और भी आपके achievement है तो आप create new section पर करके और भी चीज़ें आप यहाँ पर add कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आप दोस्तों अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो आप help में जाकर help भी mark सकते हैं अब जैसे इस पर मैं back करता हूँ और back करने के यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर मैं इस cv को open करूं अब हमारी जो information समने हो पर डाल दिया है तो इस तरह सी बन क्या जाएगा आपके सामने और अगर आप इस तरह भी पर click करेंगे तो इस तरह से template में आपको अपना resume चाहिए उस template पर आप click कर देजे इस तरह से और आपकी सारी information इस तरह से आपकी सारी मांशन हो जाएंगी तो आपको जिस भी टेंप्लेट में अपना resume चाहिए उस template को आप choose कर लिए modern जे तो modern template को आप यूज करिए आपको जैसा चाहिए वैसा यूज कर सकते हैं दोस्तों इस तरह से आप ये सारी information सत्य ये डालिए तो आ लेजेंड सेर्वी आप प्लेश्टोर में जाका लिखेंगे तो यह मिल जाएगा आपको धनवाद चनल विजिट करने के लिए आपका धनवाद